तो दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी न्यूज़ सुनाएंगे और ऐसी न्यूज़ दिखाएंगे जिसको देखकर आप ये सोचोगे कि हर रोज़ यही थाने में शिकायत होती है। चाहे कहीं पर भी देख लो, चाहे बिछोर थाना देख लो, चाहे पुन्हाना थाना देख लो, चाहे फिरोजपुर थाना देख लो और चाहे नूह थाना देख लो, चाहे रोज़कामेव थाना देख लो, कहीं पर भी, और यही देखने को मिलता है। तो दोस्तों, सबसे बड़ी जो न्यूज़ है हम आपको दिखा रहे हैं, जो हर रोज़ देखने को मिलती है। आप समझ रहे होंगे कि सड़क दुर्घटना नहीं, सड़क दुर्घटना के साथ साथ एक न्यूज़ भी है जो सबसे बड़ी है, वो क्या है हम आपको बता दें, वो दहेज प्रथा की है। शादी हुई है 2020 में और दहेज प्रथा का आज केस डल रहा है। शादी हुई है 2015 में, शादी हुई है 2010 में और दहेज प्रथा का केस आज डल रहा है। इसी तरह का एक वाक्य आज फिर सामने आया है, रोज़कामेव थाना का है। हम आपको पढ़ के सुना देते हैं, पढ़ के बता देते हैं, फिर आप बताना क्या ये सही है या गलत है। चलिए हम आपको पढ़ के सुनाते हैं। दहेज के लिए दो बहनों को घर से निकाला। दरअसल नूह मेवात इंडरी खंड के गांव निवासी हिलालपुर पीड़िता रेनू व काजल को दहेज की मांग पूरी नहीं होने पर मारपीट कर ससुराल वालों ने घर से निकाल दिया। शादी के बाद से ही ससुराल पक्ष के लोग दोनों बहनों से दहेज के नाम पर कार व 5 लाख रुपए नकदी की मांग कर रहे थे। दोनों पीड़ितों ने ससुराल पक्ष के लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया है। पुलिस की दी शिकायत में रेनू व काजल ने बताया कि नवंबर 2020 में दोनों की शादी बल्लभगढ़ के सिही गेट निवासी विकास व अर्जुन के साथ हुई थी। शादी के बाद से ही आरोपी दहेज लाने का दबाव बनाने लगे। यह उनकी मांग को पूरा नहीं कर पाए। इसी बात को लेकर 16 जून को उन दोनों बहनों के साथ मारपीट कर घर से बाहर निकाल दिया। उन्होंने पुलिस थाना रोज़कामेव में शिकायत दी। पुलिस ने विकास, अर्जुन, देवर करण, आशीष, ससुर करमचंद, सास विमला देवी, जेठानी सीमा व रविता के अलावा उनकी ननद पिंकी सब्बो के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया गया है। तो दोस्तों, ये थी पूरी घटना। हमने आपको पूरी घटना, जो शिकायत है, जो रेनू और काजल ने जो शिकायत दी है, उसमें जो पूरा शिकायत में ये लिखा है कि उन्होंने वो 2020 से हमें प्रताड़ित करते थे, हमसे दहेज मांगते थे, हमसे कार मांगते थे, हमसे 5 लाख रुपए मांगते थे। और ये ही वाकया देखने को मिलता है कहीं पर भी चले जाओ, जब कोई घर में चूचू मैं मैं होती है तो औरत और हस्बैंड के बीच में जब कोई लड़ाई झगड़ा होता है, औरत के पास सिर्फ यही रास्ता है कि इनको हम दहेज प्रथा में केस में फंसाएं।
तो दोस्तों, ये सबसे बड़ी बात है और यही मेवात में देखने को मिल रहा है आजकल। ये बहुत बड़ी बात है, इस पर लगाम लगानी चाहिए। और दोस्तों, इस न्यूज़ के बारे में आपकी क्या राय, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसा भी होता है, वाकई में कुछ लोग होते हैं जो दहेज को लेकर लड़कियों को परेशान करते हैं, किसी बहन बेटी को परेशान करते हैं कि आप अपने पिता से, आप अपने भाइयों से कि इतने रुपए लाओ, इतने गाड़ी लाओ, ये लाओ, वो लाओ। ऐसे भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं है, सब तरह के लोग होते हैं, लेकिन मेवात में ये देखने को मिल रहा है। इस न्यूज़ के बारे में आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक DTV News चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें।